अगर आपके बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें हम देखेंगे पालक की एक मज़ेदार और आसान सी सब्ज़ी बनाना, जिसे खाने के बाद बच्चे और बड़े दोनों ही खुश हो जाएँगे। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं इसकी रेसिपी। पालक की सब्ज़ी को बनाने के लिए हम लेंगे पैन में दो टेबलस्पून तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और सूखी लाल मिर्च। अब मीडियम आंच पर हम इन्हें कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लहसुन। पालक बनाते वक्त आप लहसुन ज़रूर डालें, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब लहसुन को भी हम एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। आप ध्यान रखें कि हमें गैस की आंच मीडियम ही रखनी है। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज डालने के बाद हमें इसे तीन से चार मिनट तक, जब तक ये हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक भून लेना है। हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं होने देना है, क्योंकि हमें इसे आलू के साथ भी भूनना है। तीन से चार मिनट तक इन्हें भूनने के बाद आप देख सकते हैं कि इनमें एक हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है। अब इस पॉइंट पर हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए आलू। फिर इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से आलू जल्दी पक जाते हैं। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। बीच में एक से दो बार आप ज़रूर चेक करें कि आलू पके या नहीं। लगभग चार से पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि आलू में कितना अच्छा कलर आ गया है और आलू अच्छे से कुक भी हो गए हैं। अगर हम पहले ही प्याज को ज़्यादा भून लेते तो फिर इस पॉइंट पर वो जल सकते थे। आलू अच्छे से पकने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। मसाले डालने के बाद हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे, जिससे मसाले कच्चे ना रहे। आलू को मसालों के साथ अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई टमाटर और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप टमाटर हमेशा आलू पकने के बाद ही डालें। अगर आलू पकने से पहले ही हम टमाटर डाल देते हैं तो आलू को पकने के लिए ज़्यादा टाइम लगता है। अब टमाटर डालने के बाद फिर से हम इसे धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक पकने देंगे, जिससे हमारे जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब जब तक टमाटर सॉफ्ट हो रहे हैं, अब जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे आपके लिए बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिले।
चलिए तो चेक कर लेते हैं टमाटर सॉफ्ट हुए या नहीं। आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से पक चुके हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई पालक। पालक को कट करने से पहले मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, पालक को हमेशा फ्रेशली कट करें। अगर आप पालक को काट कर रख देंगे तो कुछ ही समय बाद वो काला पड़ जाता है। पालक को हमें आलू और टमाटर के साथ बहुत ही हल्के से मिक्स कर लेना है। इन्हें बहुत ज़्यादा हिलाना नहीं है, बस हल्के से मिक्स करना है और फिर इन्हें ढककर हम पकने देंगे चार से पाँच मिनट तक। यहाँ पर हम गैस की आंच धीमी रखेंगे और पकने के बाद पालक बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी और क्वांटिटी में भी कम हो जाएगी। चार से पाँच मिनट होने के बाद आप देख सकते हैं कि पालक की क्वांटिटी कितनी कम हो गई है और ये अच्छे से पक भी गई है। अब आखिर में इसमें हमें एक ऐसा इंग्रेडिएंट डालना है जिसके बिना ये सब्ज़ी पूरी नहीं होगी और वो इंग्रेडिएंट है एक टेबलस्पून देसी घी। इस सब्ज़ी में आखिर में देसी घी डालना आप बिल्कुल मिस ना करें, क्योंकि देसी घी डालने से इस सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। घी डालने के बाद भी हम इसे धीमी आंच पर एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो ये मज़ेदार सी और बहुत ही टेस्टी आलू पालक की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। और हाँ, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ये भी बता दीजिए कि आपको ऐसी कौन सी नई रेसिपीज़ देखनी है। उनके वीडियोस मैं आगे आपके लिए लेके आऊँगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक खाते रहिए, खुश रहिए।